तो आज से यहां पर EMT जैसे हमने देखा एलेक्रोस्टाटिक्स तक हमने को कंप्लीट किया है जो आपने बेसिक्स और वेक्टर्स देख लिए हैं आपने इलेक्रोस्टेटिक्स से पहले कोडिनेट सिस्टम्स देखा लैपलाशियन ग्रेडियेंट कर लिए सभी चीज़ें करना आपने सीखा तो इस कॉंसेप्र प्रॉब्लम सीरीज का जो मोटिव होगा कि जो भी चीज़ें आपने देख ली हैं उन पर कॉस्टेंस आप प्रैक्ट से यूटलाइस करना है क्योंकि अभी जैसे यह फस्ट जो लेक्चर होगा हमारा इसमें बेसिक सब्सक्राइब के कुश्चंस में आपके लिए लेकर आया हूं आप यह देख सकते हैं इस फौर में हमारे पास यह कुश्चंस होंगे मैं थोड़ा सा आपको टाइम दोंगा तो अच्छे से यूटलाइस करने के लिए आपको क्या करना है जब भी कोई कुश्चं बोर्ड पर डिस्पले होगा तो आप उसको पॉस करके पहले खुद से सॉल्व करेंगे क्योंकि सभी चीज़े हम देख चुके हैं तो कुश्चंस हमसे सॉल्व हो जाने चाहिए अगर सॉल्व हो गया तो भी नहीं हुआ तो भी फिर आप उसके सॉल्विशन में जाएंगे और वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आउट ओफ ट्वेल्व यहां पर जो फर्स्ट वीडियो हमारा इसमें मैं 12 कुश्चंस लेने वाला हूँ य इसके बाद जो next lecture होगा उसमें मैं आपके जो वेक्टर कैल्कुलस की जो चीजे हैं जैसे कर्ल ग्रेडियेंट डिवर्जेंस इन सब लेपलाशी इन सब की बात करूंगा स्टोक्स थरम गॉस्थरम की बात करेंगे फिर उसके बाद हम इलेक्ट्रस्टाटिक पर आएंगे और electric fields related questions हैं उनका हम discussion करेंगे electric field intensity कैसे calculate करते हैं, flux density कैसे calculate करते हैं, gauss law कैसे apply करते हैं, laplashkin कैसे use करते हैं, यह सबी चीजे हम देखेंगे boundary condition पर problems देखेंगे, तो after the completion of this series you must be able to solve all the questions till electrostatics, तो बहुत अच्छे सी utilize कीजिएगा, और क्योंकि live session में आपका participation इतना बहुत तो बिल्कुल comment section में बताना मत बूलिएगा कि आपने out of 12 कितने questions आपने solve गी, अगर more than 7 questions आप attempt कर लेते हैं, तो it is good, अगर उससे और ज़्यादा कर लेते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर 7 से कम questions भी आप attempt करें, तो आप बस believe me, आप धीरे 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 आप इस session को शुरू करेंगे, तो ओप कि आप सब लोगों की preparation अची चल रही होगी, चलिए हम start करते हैं आज के session को, देखे सबसे first question क्या है, हमेशा याद क्या रखना है आपको, जैसे ही question display होगा, आपको वीडियो को pause करना है, पहले खुद से उस question को try करना है, उसके बाद आप को solution पर जाना है, ठीक है, चलिए, तो यह हमारा first question आज के लिए, that is, देखिए, आप pause कर लीजी, screenshot ले सकते हैं, ओके, तो question हमारे पास, the vector component of vector f, जो कि हमारे पास given है, 10ax-6ay, plus 5az, that is parallel to vector g, कुछ हमारे पास value given है, और हमारे पास 4 options है, देखिए, आज के जो questions हैं, यह मैंने R क कनोडिया book से लिए, ठीक है, क्योंकि basic questions मुझे चाहिए थे, कहीं से भी, हमें basic questions से जिनके तुरू हम थोड़ा सा concept फिर से discuss कर सके, तो R क कनोडिया के questions है, बिल्कुल इसमें को छुपाने वाली बात नहीं है, एक book से मैं आपको questions लेकर दे रहा हूं, कोई मेरे frame की वे questions नही होता है, जैसे, अगर आप कहें कि आपके पास एक वेक्टर है A, यह एक आपका वेक्टर है A, और A कि आपके पास दूसरा वेक्टर है B, अगर यह आपका दूसरा वेक्टर है B, तो हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ी है, हमने पढ़ा है, scalar projection, यानि scalar component of vector A, along vector B, कैसे calculate करते हैं, और vector projection, कि अगर हमें इसका vector component चाहिए, along vector B, तो हम कैसे calculate करते हैं, तो आपने जो दो चीज़ें देखी है, आपने सबसे पहले देखा, scalar component, scalar component of vector A, along B, तेकि हमने क्या चीज़ देखी है, बिल्कुल सिंपल हमें क्या देखा था, अगर हमें किसी भी vector का, किसी दूसरे vector क direction में component चाहिए, तो जिस vector के direction में component चाहिए, उस vector के direction के unit vector के साथ, आप simply dot product ले लिजिए, इस vector का जिसका आपको component चाहिए, मतलब, अगर हम इस vector को यहाँ पर project करें, यह scalar projection जो हमारे पास, यह जो component आ रहा है, इसी component को आपने का है scalar projection, या फिर scalar component of vector A, along B, तो यह जो चीज लि vector के direction में चाहिए, उस vector के direction में जो unit vector होगा, उस unit vector के साथ अगर dot product ले ले, तो अगर इसका angle, अगर हम कहें कि यह जो angle हमारा, अगर वो theta है, अगर यह vector B का direction है, तो इस direction का unit vector भी यह होगा, इसी direction में अगर आप unit vector देखेंगे, तो unit vector इसका इसी direction में होगा, ठीक है, तो जो angle अंगल वेक्टर वी का बन रहा है के साथ वही एंगल यूनिट वेक्टर इंटेरेक्शन ओफ ने घृए को स्टे एक कूर वेक्टर कम पोनेंट चाहिए उसकी वेक्टर का क्या करते हैं कंपोनेंट तो यह जो भी आपके पास स्केलर कंपोनेंट आया है यह जो भी आपका स्केलर कंपोनेंट आया है में किसके साथ जो युनिट भॉक्तर है यसमें अगर यह उनिट भट्र मल्टिक्लाइ कर दिया तो इंक बॉक्तर होगा किस डिरिक्षन में होगा वेक्टर भी के डिरेक्षन में तो यह दो चीज़ें आपको पता हैं कि स्गेलर कम पॉनेंट कैसे फाइंध करते हैं और पारलल तूवेक्टर भी अगर आपसे पूछा जाए तो आप यह रिजल्ट्ट यूजस करेंगे स्केलर के लिए और यह रिजल्ट्ट्र यूजस करेंगे Mark अब देखें की और आपको क्या चीज़ार पता है अगी हमने देख लिये कि हमें वेक्टर देखिया क्या क्या है आपको डिवन है एक हुए एक डिवन है जी मधाफों Leplant यक्टर कंपोनेंटाथे यॉफ नयुटर एक गर फेलोंग और पैरलेल टू वेक्कटर जी तेन इस गिवन वेक्टर F.unit vector in the direction of G और इसके साथ फिर आपको जी डिरेक्शन के युनिट वेक्टर को multiply करना है अब आप G डिरेक्शन का unit vector कैसे find करते हैं तो किसी भी डिरेक्शन में unit vector मतलब अगर आप unit vector देखें तो आप इसको क्या लिख सकते हैं एफ डॉट जी डिरेक्शन का unit vector तो वेक्टर जी डिवाइड़ बाई magnitude ओफ एक्टर जी यह होता है युनिट वेक्टर जी डिरेक्शन में चाहिए वह वेक्टर डिवाइड़ बाई उसका magnitude से आपको यह मिल जाएगा और अगर फिर से इसको आपको multiply भी किसके साथ करना है इ तो यह multiply हो करके इसको हम क्या लिख सकते है magnitude of G का whole square लिख सकते हैं तो यह हमारे पास value आई F dot G into vector G and divided by magnitude of vector G का whole square तो इसको आप एक result के form में भी चाहें तो याद रख सकते हैं वैसे बहुत जादा चीज़ें याद रखनी कि हमें जरूरत है नहीं हम easily चीज़ों को समझते हैं उसके according हम करते जाएंगे तो हमें F का G के साथ dot product लेना है यह x scalar quantity आएगी क्योंकि dot product हमेशा x scalar होता है उसको फिर से हम G vector के साथ multiply करेंगे और उसको magnitude of G से k square से divide कर देंगे तो हमारे पास जो vectors हैं वो क्या क्या given है देखिए F में आपके पास 10 minus 6 and 5 तो आपके पास यह vector F given है that is 10 minus 6 and 5 और vector G आपको given है that is 0.1, 0.2 and 0.3 it is given as 0.1, 0.2 and 0.3 ठीक है तो हमने अभी देखा कि हमें जो component चाहिए वो हमें F dot G करना पड़ेगा सबसे पहले तो अगर आप यहां से दो चीजें calculate कर लें एक अगर आप calculate कर लें कि इस G vector का magnitude कित्रा है तो इस G vector का magnitude क्या होगा under root of X component का square plus Y component square plus Z component square X component का square आजाएगा 0.01, Y component का square आजाएगा 0.04 और Z component का square आजाएगा 0.09 यह magnitude of G है हमें magnitude of G का square चाहिए तो अगर आप square करेंगे तो square root हट जाएगा अंतलब क्या value आजाएगी यह आपके पास value आ गई under root हट गया 9 plus 4 13 plus 1 14 carry 1 and it is 0.14 यह हमारे पास value कितनी आ गई magnitude of G का square अगर हम देख रहे हैं तो यह हमारे पास magnitude of G है तो अगर हमने लिखा magnitude of G full square then it is going to be 0.14 चलिए सारी चीज़े हमने calculate कर लिए अब हमें क्या करना है F और G का dot product लेना है और आपको क्या पता है AX.AX1 होता है यह AY.AY1 होता है AZ.AZ1 होता है बाकी सभी किसी के भी साथ अगर आप जैसे AX.AY कर लें value 0 मिलेगी AY.AZ कर लें value 0 मिलेगी and so on तो जब आप इन दोनों का dot product लेंगे अगर आपने लिखा F.G तो क्या value होगी इसका X component इसके X component का multiplication that is 10 into 0.1 is 1 plus इसका Y component minus 6 multiplied with 0.2 that will give you 1.2 minus sign के साथ तो यह हमारे पास आ गया minus 1.2 ठीक है यह और 5 into 0.3 that is plus 1.5 यह तो हमारे पास क्या आ गया F.G की value आ गयी देखिए कितनी value है it is 2.5 minus 1.2 that is 1.3 ठीक है यह यह इस it is 1.3 यह आपके पास F.G भी आ गया तो इसलिए जो vector component चाहिए आपको vector component of F parallel to B parallel to B parallel to G it is given so we have written it as vector F dot vector G into vector G divided by magnitude of vector G whole square तो इसारी values आपने find कर ली है values put कर दीजिए then it is 1.3 times vector G की value है आपके पास 0.1 0.2 and 0.3 और divide करना आपको किस से इसको divide करना आपको 0.14 से तो एक बार हम देख लेते हैं क्या results आ रहा है हमारे पास तो यह जो result है that is 1.3 into 0.1 is 0.13 so it is 0.13 divided by 0.14 which is going to be 0.92 0.928 जिसको हम 0.93 लिख सकते हैं तो यह x component आगे है इसका 0.2 के साथ multiply करेंगे 1.3 को तो 0.26 और अगर आपने 0.26 को divide किया 0.14 से तो यह result आगे आपके पास 1.857 जिसको कि हम 1.86 लिख सकते हैं और 0.3 से जब करेंगे तो यह value आएगी 0.39 इन दोनों का product और 0.39 को आप जब divide करेंगे 0.14 से तो यह result आगया 2.785 that is plus 2.79 हम लिख लेते हैं az तो इसके according अगर हम अपने options को देखें 0.93 1.86 और 2.79 तो 0.93 1.86 3.78 not correct 0.93 1.86 2.79 बतलब यह आपको दिख रहा है किसी option आपके पास given था जो कि आपने भी find किया तो hope कि आप लोग में से जिनने भी solve किया होगा आपका answer बिल्कुल correct आया होगा congrats तो इस तरह से चोटे-चोटे questions के तुरू हम यहाँ पर अपने concepts को recall करेंगे चलिए next question पर आते हम question number one completed question number two same question है लेकिन अब यहाँ पर direction क्या पूछा गया आपस perpendicular to vector जी इसके पहले क्या था हमारे पास question में क्या था हमारे पास question में था parallel to vector जी पहले parallel पूछा गया आपसे perpendicular पूछा गया तो देखें यहीं से यह जैसे आपने अभी जो बात की अगर मालीजिए हमारे पास एक्टे वेक्टर है और यह हमारा वेक्टर है वेक्टर वेक्टर भी तो अगर आप इसका projection देखते इस के रर पोजेक्शन मालीजिए कि आपने अगर से यहां पर perpendicular draw किया ठीक है अगर आपने perpendicular draw किया तो यह जो component है अगर हम इसका magnitude देखेंगे तो हम कहेंगे इस के रर कंपोनेंट है एक वेक्टर मालने अगर हमारा यह एक वेक्टर होता मालीजिए हम कहते है यह origin है ओ यहां पर हमारे पास अगर हम इस पॉइंट को लेट से ह आपके पास एक वेक्टर है, OM जो हमें क्या देगा वेक्टर एक वेक्टर बी के direction में वेक्टर कम्पोनेंट है और यह जो आपको डिरेक्शन दिखराuire है यह वेक्टर कैसा है हमारा इस B के परपेंडिकुलर डिरेक्शन में है तो आपको इस vector A का यही पूछा गया है, कि इस vector A का component जो की vector B के कैसा हो? परपेंडीगोर हो. अगर आप यहां से देखें, अगर हम कहें कि यह vector A है, यह vector हमारा O M है और यह vector हमारा M P है. तो आपको यहां से क्या दिख रहा है? अगर आप triangle of vector addition को याद करें तो एक vector के head पर दूसरे vector के tail को आपने draw किया मतलब आप अगर यह is closing side of the triangle को देख रहे हैं तो आप कह सकते हैं कि यह हमें क्या दे रहा है इन दोनों का resultant दे रहा है तो यहां से आप यह लिख सकते हैं कि vector A is what vector A is sum of these vectors om and plus mp यह क्या हमारा vector om plus mp है हमारे पास तो अब यहां से अगर आप देखेंगे तो यह हमारा जो vector om है इस vector को हम क्या कहेंगे it is vector component it is vector component of A parallel to B parallel to vector B जिसको कि हम कैसे निकालते हैं वह भी हम देख चुके vector A dot vector B into vector A dot जो आपके उसका direction मतले जैसे इसको अगर हम find करते तो इसके लिए अभी आपने result लिखा इस value को हम क्या लिख सकते हैं vector A dot unit vector in the direction of B into unit direction AB जिसको कि आपने और कहा कि इसको मैं ऐसे भी लिख सकते हैं vector A dot vector B divided by into vector B divided by magnitude of vector B का whole square ठीक है इसको हमने ऐसे find किया अब देखिए यहां से यह जो MP है इस MP को क्या कह सकते हैं यह MP क्या हमारा it is vector component of vector component of A perpendicular to perpendicular to vector B तो यह आपसे इस case में यह पूछा गया यह पूछा गया अगर आप यहां से देखें इस relation से तो एक line में आप लिख सकते हैं कि जो vector component perpendicular to vector B चाहिए वह MP vector आपको कैसे मिल जाएगा vector A minus OM मतलब अगर हम vector parallel to vector component parallel to B निकाल चुके हैं अगर हम उसको यह vector में से सब्ट्राइट कर लें तो हमें क्या मिल जाएगा वी के perpendicular direction में एक का कितना component है यह हमें value मिल जाएगी तो इसलिए आप यहां से एक line में फिर से क्या लिख सकते हैं अब अगर हम इस question को देखें तो हम क्या कहेंगे कि हमारा जो f के direction में जी के perpendicular direction में f का component तो आप लिख सकते हैं vector component vector component of f perpendicular to perpendicular to vector g it may be obtained as vector f में से आप क्या सब्ट्राइक करेंगे vector component of f along g और along g हमने कहा कैसे find कर सकते हैं vector f dot vector g into vector g and divided by magnitude of vector g का whole square तो अगर आप यह चीज़ कर लेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा vector g के perpendicular direction में vector f का component मिल जाएगा तो हमें फिर से यह तीन चीज़ें find करनी है तो देखें हमारे पास vector f है 3 2 1 vector f गिवन हमें 3 2 1 और vector g हमें गिवन है that is 4 4 and minus 2 4 4 and minus 2 ठीक है हमें क्या कै चाहिए हमें g का magnitude चाहिए तो अगर हम देखें g का magnitude तो क्या value आ जाएगी under root of x component square plus y component square plus z component square मतलब यह value कितनी आ गई 32 plus 4 that is 36 यह हमारे पास आ गया 36 का under root that is equals to 6 अब हमें क्या चाहिए हमें magnitude of g का square चाहिए तो अगर आप यहीं से लिख लें magnitude of vector g का square तो यह value कितनी आ जाएगी 36 चलिए यह हमें value पता चल गई और क्या चाहिए हमें अगर हमें f dot g चाहिए तो f dot g की value क्या होगी f dot g अगर देखेंगे तो fix है फिर से x और x components का multiplication plus y y component का multiplication z z component का multiplication तो यह result आप गया आपके पास 12 plus 4 into 2 that is 8 and 1 into minus 2 that is minus 2 तो यह result कितना आपके पास 20 minus 2 that is 18 यह आपको मिल गई value तो अब अगर आप देखेंगे अगर हम पहले क्या निकाल ले f dot g into vector g divided by magnitude of vector g का whole square अगर पहले इतना calculate कर लें आप कि यह vector कितना आ रहा है हमारे पास तो f dot g की value है 18 into vector g given है आपको 4 and minus 2 और इसको हमें divide किससे करना है 36 है तो जब divide करेंगे तो 2 times मतलब यह हमारे पास value कितनी आ गई 2 ax plus 2 ay and minus of az अब यह हमें vector पता चल गए therefore अभी जो आपने लिखा perpendicular to b therefore vector component vector component of a perpendicular to vector g vector component of f perpendicular to vector g that is आपको vector f में से यह जो component along भी है यह आपको subtract करना है तो vector f आपके पास यह 3 2 1 और इसमें से आपने subtract किया that is 2 2 minus 1 क्या result आया देखिए 3 minus 2 is 1 ax x और x component को subtract करेंगे y y को और z z को तो 3 minus 2 is 1 ax 2 ay minus it is again 2 ay so 2 minus 2 is 0 तो y component 0 आया और 1 और minus of minus 1 मतलब यह value आगे 2 az तो यह result है आपका finally ax plus 2 az उसके according अगर हम अपने options को देखें तो options की values हमारे पास है तो ax plus 2 az मतलब यह c option आपका correct है तो बिलकुल आप लोगों में से जिन्होंने try किया होगा मैं समझता हूँ कि सभी लोगों का answer बिलकुल correct आया होगा जो लोग बिलकुल नहीं है जिन्होंने कभी problems प्रैक्टिस ही नहीं कि आप सबसे पीछे पीछे अभी हैं लेकिन exam में अभी time है आपको उस level तक पहुंचना है अगर आप कोशिश करेंगे definitely आप पहुंच पाएंगे इसलिए इतने basic questions से मैंने start किया है और ऐसा नहीं कि basic questions होंगे जो आपके according extreme level है questions के हम वहां तक जाएंगे ठीक है आपको कहीं पर भी ऐसा नहीं लेगेगा कि कोई question आपके लिए tough है या easy है एक बार आप जब सभी चीजों को एक बार तोरोली आप देख लेते हैं चले तो हम चलते हैं अप minus m plus 2n अपने आप में ये भी एक वेक्टर चीज होगी कोई वेक्टर आएगा दो वेक्टर के डिरेक्शन में आपको क्या चाहिए unit वेक्टर चाहिए तो आपको यह पता है कि अगर मान लीजे हम इसको वेक्टर एक है अगर हमने कहा कि लेट यह जो हमारे पास चीज आने वाली है minus m plus 2n अगर हम कहें कि हमारा क्या है यह हमारा वेक्टर है तो आपको इस वेक्टर के डिरेक्शन में यूनिट वेक्टर चाहिए तो अगर आप से पूछा गया यूनिट वेक्टर इन डिरेक्शन अब देखिये पहले आपको वीडियो पॉज करके खुद सॉल्व करना उसके बास सल्विशन देखना है तो इसलिए अगर मैं रुकता नहीं हूं किसी वीडियो पर किसी स्लाइट पर तो भी पहले जैसे यह आया तो आपको पहले pause करके इसको पहले खुद से solve करना है और यहां देखिए जैसे वेक्टर पूछा गया यहां पर आपको इस फॉर्म में गिवन है एक्स एवाई एजट के फॉर्म अगर नहीं है तो भी आपके समझ जाएंगे यह जो पहली चीज लिखी एक्स लिखा है यह वाई कंपोनेंट लिखा और यह जैद कंपोनेंट लिखा है कभी-कभी इस फॉर्म में वेक्टर गिवन होते हैं नॉर्मली इस पॉइंट में इस फॉर्म में आपको पॉइंट के कोडिनेट उसे फर्क नहीं परता चलिए तो माइनस M प्लस 2N को अगर हमने एक magnitude of vector इससे simple question हो नहीं सकता यह सिर्फ इस लिए कि practice कर सकें देख सकें कहा calculation mistakes होती है और हमारे पास vector M और N क्या क्या given है M है आपके पास 8 4-8 M vector है आपके पास 8 4 N-8 और N vector given है आपके पास that is 8 6-2 8 6 and minus 2 तो अगर आपको vector A चाहिए that is minus M plus 2N तो minus M plus 2N क्या होगा minus M plus 2N पहले आप minus M vector find कर लिजे minus 1 से अगर आपने इस सभी को multiply कर दिया मतलब आपके पास यह value है minus 8 AX minus 4 AY and plus 8 AZ अब इसमें आपको add क्या करना है आपको add करना 2N किसी scalar से जब हम किसी vector को multiply करते हैं तो simply उसके सभी components में वो जीज multiply हो जाती है जैसे यहाँ पर minus M का मतलब है M में आपने एक scalar minus 1 multiply किया तो उस minus 1 से हमने इस सभी components को multiply कर दिया ऐसे ही अगर आपको 2N चाहिए तो इस N के सभी components को 2 से multiply कर दिजिए result के आ जाएगा 16 AX plus 12 AY and minus 4 AZ इन दोनों को add कर दिजिए तो क्या result आए इसी को आपने vector A नाम दे दिया है ठीक है तो यह हमारे पास minus 8 plus 16 that is plus 8 AX minus 4 plus 12 that is plus 8 AY and plus 8 and minus 4 is plus 4 AZ यह आपको vector पता चल गया A तो इसका magnitude क्या होगा आपने इसका magnitude find कर लिया result आगे आपके पास A square that is 64 plus 64 that is 128 and 128 plus 16 that is 144 और 144 का root कितना आगे आपके पास 12 आगया ठीक vector पता चल गया magnitude पता चल गया therefore unit vector in the direction of A लिख सकते है आप that is equals to vector A upon magnitude of vector A vector A आपने find किया 884 और उसको divide कर देंगे 12 से 884 इसको आपने divide कर form है तो 2 by 3 2 by 3 and 1 by 3 will be the correct answer उसके according आप अपने option को चुन लेंगे तो 2 by 3 2 by 3 and 1 by 3 मतलब option A correct है इस particular question के लिए ठीक है तो चलिए मैं next question ले रहा हूं आपको फिर से वीडियो को pause करना है और question को try करना है देगे क्या है question consider two points A and B coordinates given है आपको आपसे पुछा गया unit vector extending from the origin to the mid point of line A B A और B दो points है उन दोनों को अगर आपने मिलाया तो आपको line मिली A B उस line के mid point को मिलाने वाली जो line है origin से उस origin से mid point को मिलाने वाली line के along आप से unit vector पूछा गया ठीक है तो मुझे उमीद है कि आपने solve किया होगा इस question को कर पाए होंगे आप नहीं कर पाए तो check कर लीजिए यह मान लीजिए हमने का कि हमारे पास एक point है और यह point है वी कहीं पर भी हो सकता है हम quieres कर्य हमने point नहीं लिए तो यह आपका और अगर यह आपका origin तो अगर आप इस ए और बी को मिलाए यह आपने अगर इस line को मिला तो इसका जो mid point होगा इस line का level point होगा अगर हम कहें कि it point है तो origin से इस midpoint को मिलाने वाली line के along, इसके along जो unit vector आएगा, यह आप से पूछा गया, मानली जीए, आपका यह point A है, यह point B है, अगर हम यहाँ, इस direction में हम हम unit vector देखना है, ठीक है, यह समझ रहे हैं, अगर आप लिखना चाहें, तो लिख सकते हैं, जैसे अगर आप A से B को मिल पी कह सकते हैं, अगर यह origin है तो, तो आपको इसके direction का unit vector चाहिए, मतलब इसको हम AOP कह सकते हैं, यह आपको AOP vector चाहिए, ठीक है, अब यह AOP vector कैसे मिलेगा, मतलब unit vector in the direction of this OP vector, यह आपको कैसे मिल जाएगा, अगर आप AOP find करना चाहते हैं, तो आपको vector OP divided by magnitude of vector OP करना पड़ कहेंगे, अब यह vector OP क्या है, यह vector OP, अगर origin से आप किसी point को मिला रहा है, तो आप कहेंगे, कि इस point P का यह position vector, point P का क्या है, यह position vector, तो इस यहाँ पर आप यह भी लिख सकते हैं, where, OP is, is, position vector of, position vector of point P, point P का position vector है, अब point P का position vector है, अब point P का position vector कैसे calculate करेंगे, है अगर हमें Point P के coordinates पता चले स्कूछिस तो हमें पता हैं पिंग स्कून Li ju में किया कि सुद्धेर्ट के इकश वाइजड गया तो इस पॉइंट का पॉजिशन वेक्टर क्या होगा इँगा है quick P की value क्या हो जाएगी X minus X component यहां का that is X minus 0 AX मतलब क्या है जी value X AX plus Y minus 0 AY and plus Z minus 0 AZ Z AZ तो यह आपको इस तरह से क्या मिल जाएगा position vector मिल जाएगा OP और इसका magnitude अगर आप ले लें तो इसके magnitude से divide करके कि आपको unit vector मिल जाएगा जो आपसे पूछा गया तो आपको सिर्फ क्या करना है इतना simple है कि सिर्फ हमें इस point P के coordinates हमें find करने ठीक है अब वह find करने के लिए आपको क्या-क्या information given है A के coordinates given है 1-6 and 4 A के coordinates given है 1-6 and 4 और B के भी coordinates आपको given है that is 7-2 and 0 7-2 and 0 तो इस midpoint के coordinates हम कैसे find करेंगे या तो आप क्या कर सकते हैं बहुत easily दोनों के क्योंकि midpoint के हम बात कर रहे हैं मतलब यहां पर जो x-coordinate होगा वह भी इन दोनों के x-coordinates का mean होगा y-coordinate इन दोनों के y-coordinates का mean होगा z-coordinate इन दोनों के z-coordinates का mean होगा या फिर आप ऐसे समझें कि अगर यह midpoint है मतलब यह distance और यह distance same है अगर यह same है तो आप क्या लिख सकते हैं आप यहां से अगर x-y-z को find करना चाहते हैं तो आप ऐसा लिख सकते हैं कि to find x-y-z जो x-y-z coordinates हैं तो आप यहां से यह देख सकते हैं कि अगर हम यहां का x component minus यहां का x-coordinate अगर करेंगे तो यह जो value होनी चाहिए वो इसके x-coordinate में से इसके x-coordinate के difference के बराबर होना चाहिए मतलब हम तीन equations लिख सकते हैं पहली equation हम लिख सकते हैं that is x-p point का a point x-coordinate that is 1 तो यह x-1 की value किसके बराबर होगी इसका x-coordinate है 7-x 7-x के बराबर होगी यह पहली equation इसको solve करेंगे x की value मिल जाएगी similarly second equation के लिख सकते हम y-of-6 that will be y plus 6 is equals to minus 2 minus y minus 2 minus y और तीसरी equation क्या हो जाएगी z minus 4 तीसरी equation हो जाएगी हमरे पास z minus 4 is equals to 0 minus z तो यहां से देखे क्या क्या results आगे आपके पास यहां से आगे आपके पास 2x is equals to 8 और x is equals to 4 2x is equals to 8 so x equals to 4 यहां से क्या value आ गई 2y equals to minus 8 therefore y equals to minus 4 और यहां से आपको value मिली 2z equals to 4 therefore z equals to 2 यही same value और कैसे आ जाती अगर आप ऐसे find नहीं करना चाहते तो आप ऐसे भी find कर सकते थे x equals to इन दोनों के x coordinates का sum मतलब 1 plus 7 divided by 2 तो भी आपको 4 मिलता y coordinate इन दोनों के y coordinate का mean that is minus 6 minus 2 minus 6 minus 2 divided by 2 तो यहां से भी आपको minus 4 मिल जाता z coordinate इन दोनों के z coordinates का mean that is 4 plus 0 divided by 2 तो यहां से भी आपको क्या value मिल जाती 2 value मिल जाती x, y, z पता चल गया तो हम ये position vector op find कर लेंगे अब हमारे पास position vector op क्या आ गया vector op is x ax plus y ay plus z az values आपने find की है 4, 4, 2 4, minus 4 and 2 तो 4 ax minus 4 ay and plus 2 az इसका आपको magnitude भी चाहिए तो op का magnitude कितना आ जाएगा under root of 16 plus 16 plus 4 that is what 32 plus 4 36 का under root 6 आगे तारी चीज़े मिल गई आपको therefore जो आपसे unit vector पूछा गया है midpoint को origin से मिलाने वाली line के लोग उसी को आपने vector aop नाम दिया unit vector it is vector op divided by magnitude of vector op तो ये value आगे हमारे पास 4 ax minus 4 ay and plus 2 az divided by 6 अगर आप करेंगे तो ये value आगे 2 by 3 ax minus 2 by 3 ay and plus 1 by 3 az मतलब components क्या है x component 2 by 3 y component minus 2 by 3 and z component 1 by 3 तो 2 by 3 minus 2 by 3 and 1 by 3 कहीं पर दिख रहा है 2 by 3 minus 2 by 3 and 1 by 3 मतलब ये option c correct है इस particular question के लिए तो ये question भी बिल्कुल solve कर लिया होगा आप सभी ने चलिए next question पर चलते हैं नेक्स question pause कीजिए solve कीजिए ओके तो आपने try कर लिया होगा हमारे पास question क्या given है the vector from origin to point a is given as 6 minus 2 minus 4 मतलब 6 ax minus 2 ay minus 4 az ये हमें vector given next बोला गया and the unit vector टेकिए अब next क्या बोला गया है अगर अच्छे से read नहीं किया होगा आपने तो गलती भी की होगे आपने next आपसे बोला गया unit vector ये नहीं देखिए जैसे एक तो origin से point a के लिए आपको vector given है मतलब ये point a का क्या given है आपको position vector given है a point का position vector कितना है 6 minus 2 and 4 और unit vector directed from origin towards point b is 2 minus 2 and जो भी आपके पास values given है और आपसे बोला गया कि if point a and b are 10 units apart then the coordinates of point b देखिए आपको मैं question अगर थोड़ा सा ग्राफिकली समझाओं यह आपके पास कोई एक point है और यहां पर कोई एक point है भी इस point के आपको position vector की value given है मतलब आपको ये given है कि अगर ये origin है अगर ये हमारा origin है तो origin के coordinates होते है जिरो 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 तो इस point का आपको origin से मिलाने वाली line का आपको vector given है मतलब आपको इस point का position vector given है जो कितना given है आपको ये vector आपको given है 6-2 and minus 4 तो इसको हम कह सकते हैं कि हमारे पास position vector r a given हमारे पास क्या given है position vector of point a that is 6-2 and 4 ये हमें given 6-2 and 4 ये आपको minus 2 and minus 4 6-2 and minus 4 आपको ये given है और क्या given है आपको अगर हमारे पास कोई ये point है एक b तो इस point का आपको position vector नहीं है given जैसे अगर इस point का position vector है 6-2 and minus 4 इसका मतलब है कि इस point के coordinates ही कितने है 6-2 and minus 4 तभी इसका ये position vector आएगा 6-0 x तो इसका मतलब यहां के coordinates आपको पता है 6-2 and 4 इस point के coordinates तो पता है अब आपको origin से इस b point को मिलाने वाली line के along आपको unit vector given है अगर हम कहें इसको ये हमारा क्या है unit vector in the direction of ob इसको अगर हम कहें unit vector in the direction of ob ob के direction का आपको unit vector given है कैसे मिलेगा ob के direction का unit vector अगर हम कहें कि b point के coordinates हैं अगर x y z अगर b point के coordinates होते x y z तो हमारे पास ये vector r b मिल जाता हमें b point का position vector जिसकी value क्या होती अगर हम b point के position vector को मालने अगर हम ये मालने की let coordinates let the coordinates of point b is x y z अगर हमने मालने का इसके coordinates x y z है तो हम इस point का position vector define कर सकते हैं जिसकी value क्या होगी x ax plus y ay and plus z az ये क्या होगा इस point का position vector होगा अब आपको ये position vector given नहीं है आपको क्या given है इस position vector के along unit vector आपको given है मतलब आपको given है ये जो हमारे पास है a ob अगर हम कहें जिसकी value क्या होगी vector r ob या जिसको आपने r b vector नाम दिया है position vector r b तो position vector r b upon magnitude of position vector r b ये आपको given ये vector आपको given है और इस vector की value कितनी है इस vector की value आपको given है कितनी 2 by 3 minus 2 by 3 and 1 by 3 ये आपको given है 2 by 3 minus 2 by 3 and 1 by 3 minus 2 by 3 and 1 by 3 या भी मैंने इसको vector form में ax ay az नहीं लगा के लिखा सिंप्ली ऐसे लिख दे आप समझ जाएंगे 2 by 3 ax minus 2 by 3 ay plus 1 by 3 az इतनी चीज़ आपको given है और क्या given है आपको इन दोनों points के बीच का distance given है तो distance कैसे निकालते हैं अगर हम ये vector define कर दे distance vector a से b को मिलाने वाली line अगर हम इसको distance vector a b define कर दे आर a b तो इस r a b का magnitude आपको given है कितना 10 आपको given है magnitude of vector r a b is equals to 10 ये तनी information हमारे पास given है कि point a और b के बीच का जो distance है that is magnitude of this distance vector r a b it is going to be 10 इतनी चीज़े आपसे given है तो पूछा गया आपसे किस x y z की values क्या क्या होंगे कैसे solve करेंगे चलिए देखते हैं तो जो चीज़ें हमें given हैं जैसे अगर हमसे पूछा जाता कि ये vector r a b क्या होता तो आपको यहां से दिख रहा है triangle law of vector addition कि अगर हम ये vector r a के head पर इस r a b का tail रखकर draw कर रहे हैं तो ये जो closing side of the triangle है ये इन दोनों का sum होगा मतलब हमें पता है कि जो r b हमारा ये और किसके बराबर है ये r a plus r a b के बराबर है जिससे कि हमें पता है कि जब हमें distance vector find करना होता है RAB, तो इसकी value को हम क्या लिख सकते है, RB-RA लिख सकते है, इसको हम क्या लिख सकते है, RB-RA लिख सकते है, अब देखे, इतनी information है हमारे पास, अगर हम इस information को लेकर चले, कि unit vector यह जो आपको लिखा अपने OB के direction में, मतलब यह जो आपके पास unit vector यह आपको given है, यहां से अगर हम देखें, तो आपने लिखा कि अगर B point के coordinates हैं, X, Y, Z, तो B point का position vector क्या होगा, B point का position vector होगा, X, A, X, plus Y, A, Y, and plus Z, A, Z, ठीक है, इसका magnitude कितना होगा, magnitude की value होगी under root of X square plus Y square plus Z square, अगर मान लीजिए हम इस चीज़ को एक constant value नाम दे देते हैं, let's say it is P, let's say it is what, it is P, तो अब हम जो unit vector define कर रहे हैं, A, OB के direction में, जिसको आपने कहा कि vector RAB upon magnitude of vector RAB होगी हमारी value, तो यह value हमें क्या दिख रही है, vector RAB upon magnitude of vector RAB, तो इस unit vector की value क्या होगी, यह हमारे पास है vector X, AX plus Y, AY plus Z, AZ, और इसको हम divide कर देंगे P से, मतलब हमारे पास की value कितने ही आगई, यह value आगई हमारे पास, X upon P, AX plus Y upon P, AY and plus Z upon P, AZ, जहां की P क्या हमारा, इस vector का magnitude है, यह अदर रूट of X square plus Y square plus Z square, अब यह unit vector आपको question में mentioned है, यह unit vector आपको question में कितना given है, देखिए, it is given to be, it is given to be what, 2 by 3 minus 2 by 3 and 1 by 3, यह आपको given है, unit vector मतलब, 2 by 3 AX, वहां तो आपको bracket में ऐसे ही symbolically given है, 2 by 3 minus 2 by 3 and 1 by 3 का मतलब है, 2 by 3 AX minus 2 by 3 AY and minus plus 1 by 3 plus 1 by 3 AZ, तो अब इन दोनों को अगर आप compare करेंगे, अगर आप इन दोनों को compare करेंगे, तो X component यहाँ है, X upon P और उसकी value है 2 by 3, Y component है Y upon P, उसकी value है minus 2 by 3, Z component है Z upon P, उसकी value है 1 by 3, मतलब, अगर आप यहाँ से देखें, तो आपको 3 equations मिले, X upon P is equals to 2 by 3, Y upon P is equals to minus 2 by 3 and Z upon P is equals to 1 by 3, तो यहाँ से आप अगर देखें, तो जो X, Y, Z coordinates चाहिए, वो अब आपको P के respect में, P के terms में आपको मिल रहे हैं, यहाँ से X equals to हम क्या कह सकते हैं, 2 P by 3, Y equals to हम कह सकते हैं, minus 2 P by 3, और Z equals to हम कह सकते हैं, minus P by 3, यहाँ तक आगे हैं, चलिए, इसको हम एक equation माल लेते हैं, कि हमारे पास X, Y और Z की values किन के terms में आगई, P के terms में आगई, अब हमारा काम है, हम P की value find कर ले, अगर हम P calculate कर सकते हैं, तो इसका मतलब हम X, Y, Z coordinates find कर लेंगे, अब P कैसे मिलेगा हमें, तो आपको यह पता है, कि magnitude of distance vector RAB is given to be what, 10, magnitude of distance vector RAB is given to be 10, अब RAB distance vector आपने अभी कहा, कि RAB हमें कैसे मिलेगा, आपने अभी लिखा है कि vector RAB हमें कैसे मिलेगा, RB minus R A करने से मिलेगा, मतलब, point B के position vector में से, जब हम point A का position vector subtract करेंगे, तो हमें vector RAB मिल जाएगा, point A का position vector आपको पता है, point B का भी position vector X, Y, Z करने से में आपको पता है, तो आप RAB find कर सकते, A है हमारा 6, minus 2, and minus 4, तो यहां से vector, position vector A point का आपके पास 6, minus 2, and minus 4, और RB आपके पास position vector of point B है, X, A, X, plus Y, A, Y, and plus Z, A, Z, इस 6, minus 2, and minus 4, ठीक है, चलिए, तो अब अगर हम RAB vector देखना चाहते हैं, तो vector RAB, जिसको हमने कहा, distance vector है, is equals to, आपने लिखा है, RB minus RA, आपने क्या लिखा है, RB minus RA, तो RB minus RA मतलब क्या आजाएगा, X minus 6, AX, plus Y minus 2AY, and Z plus 4, AZ, यहां हमारे पास क्या आगया, RAB position, distance vector आगया, जिसका magnitude हमें 10 given है, तो अब इसका magnitude कितना होगा, RAB का जो magnitude होगा, इस vector RAB का magnitude, इसको हमने लिखा, X component का whole square, X minus 6 का square, plus Y minus 2 का square, it will be Y minus of minus 2, that is what, plus 2, यह क्या हो जाएगी value, हम subtract कर रहे हैं, RAB minus R A, तो Y minus of minus 2 will give you Y plus 2, ठीक है, और यहां पर भी आपके पास है, Z plus 4 का whole square, और इस magnitude की value आपको given है, कितनी, 10, यह आपको क्या है, it is again given, तो बस इस equation को हम solve करेंगे, और हमें results मिलने शिरू हो जाएगे, तो देखिए, क्या लिख सकते हैं इसको, यह आपने लिखा, चलिए, हमारे पास space कम है, तो space हमें create करना पड़ेगा, ठीक है, देखते हमारे पास कहां space है, previous question में शायद space बच गया था, तो यह हम किस solution कर रहे है, question number 5 का, ठीक है, it is remaining part of solution question number 5, ठीक है, हमारे पास magnitude of RAB की value आ रही है, under root of, अगर यहां से हम under root हटा दे, तो दूसरी तरह स्क्वाइर कर देंगे, ठीक है, चलिए अभी पहले मैं under root रखता हूँ, बाद में हटा देंगे, x-6 का square है आपका, तो क्या value आ जाएगी, x square minus 12x and plus 36, plus y plus 2 है आपके पास, उसका square क्या आ जाएगा, y square plus 4y plus 4, और z plus 4 का आपके पास square है, तो z plus 4 का square क्या जाएगा, z square plus 8z plus 4 का square 16, और यह value आपको given है कितनी 10, दूनों तरफ square कर देंगे, तो यहां से square root हट जाएगा, दूसरी तरफ हमारा 100 हो जाएगा, देखें क्या value आ रही है, x square plus y square plus z square, x square plus y square plus z square, इसके बाद आपके पास है minus 12x, फिर आपके पास है plus 4y, और फिर आपके पास है plus 8z, और constant value कितनी है, 36 plus 4, that is 40, and 40 plus 16, that is 56, इसकी value हमने square root हटाया, इधर square किया, तो value है 100, अब देखें, यह जो चीज है x square plus y square plus z square, यही चीज इसी को हमने क्या माना है, हमने इसी को p मान लिया, यह जो हमने इसका magnitude लिया है, magnitude of r a b, इसी को हमने p नाम दिया, यहां देखा हमने, जो आपका r b है, जो position vector of point भी है, उसके magnitude को आपने under root x square plus y square plus z square को ही आपने p माना है, तो इसलिए हम इस चीज को क्या लिख सकते हैं, हम इतने part को लिख सकते हैं, it is what, it is p square, under root of this value is p, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, p square लिख सकते हैं, अब देखें, यहां से अगर हमने लिखना शुरू किया, तो हम क्या क्या लिख सकते हैं, इसको हमने लिख दिया p square minus 12 into x, और x हमारे पास p के terms में आ चुका है, हमारे पास क्या क्या values हैं, हम find कर चुके x equals to 2p by 3, y equals to minus 2p by 3, and z equals to 2p by 3, यह आप चेक करें, यह हमारे पास यह जो तीन equations आई थी, यहां से हमारे पास यह values है, 2p by 3 minus 2p by 3 and it is p by 3, ठीक है, z upon p is 1 by 3, z upon p is plus 1 by 3, so it is going to be what, plus p by 3, ठीक है, तो यह हमने values यहां पर put कर दे, z equals to plus p by 3, तो क्या result आ जाएगा, 12 into 2p by 3, plus 4 into minus 2p by 3, and plus 8 into p by 3 is equals to 100 minus 56, that is equals to 44, अब देखिया, आपके पास एक quadratic equation form होरी है, क्या equation बनी है आपके पास, p square, यहां से value कितनी है, 3 into 12, 12 upon 3 करेंगे, तो यह value 4 into 2, that is minus 8p, यहां से value, it is minus, यह हमारे पास value कितनी है, यह minus 8 by 3, और यह plus 8 by 3, यह cancel out हो जाएंगे, तो यह cancel out होगे, यह पूरा term हमारा, यह दुनों positive और negative same value है, तो यह दुनों values cancel out होगे, तो हमारे पास यह term बचा p square, it is minus 8p, और अगर इस 44 को इधर लेकर आएंगे, तो minus 44 is equals to 0, यह आपके पास एक quadratic equation आगे, अब इसके दो roots आएंगे, हो सकता है, एक root positive हो, एक root negative हो, लेकिन जो आप P लेकर चले हैं, वो P magnitude है, and magnitude can never be negative, तो उन दो roots में से जो positive value आपको मिलेगी, वही आपका P होगा, तो यहां से अगर हम इसको solve करें, तो P is equals to, आप लिखते हैं, minus B plus minus under root of B square minus 4AC divided by 2A, calculate algorithm मैं use ना करूं, तो मैं directly solve कर रहा हूं, it is minus B, that is minus of minus 8, plus 8, plus minus under root of B square, that is 64, minus 4AC, तो minus into minus, कि यह plus sign आजाएगा, 4 into 44, that is 160 plus, यह कितनी value आजाएगी, 176, yes, 4AC की value आगे इतनी, और divided by 2A, that is 2, तो अब दिखिए, जो result आ रहा है, 176 plus 64, कितनी value आगे, 180 plus 60, that is 240, 240 का जो under root होगा, वो 8 से बढ़ा होगा, तो यह आप 2 roots होते, लेकिन आप यह minus sign नहीं ले सकते, जो कि उस case में result आपका negative आ जाएगा, और P magnitude है, जो कि कभी negative नहीं हो सकता, तो यहां से अगर हम देख लें, यह हमारे पास जो result आ रहा है, 240 का under root हम देख लेते हैं, कितने आ रही है value, तो, इसका square root आ गया 15.49, तो यह हमारे पास value आ गए, 8, अब हम minus sign हटा रहे हैं, और यहां पर हम सिर्फ कौन सा sign ले रहे हैं, plus sign, कितनी है value, 15.49, निरली हम 5 मान लेते हैं, ठीक है, 15.49 है, चलिए हम इसको 49 ही रख लेते हैं, 49 divided by 2, कितनी value आ गए हमारे पास यह, that is equals to 23.49 divided by 2, तो यह value आ गए हमारे पास, 11.74, यह value कितनी आ गई, 11.74, P की value पता चल गए, तो X, Y, Z तीनों की value हम लिख सकते हैं, X is equals to 2 by 3 P, 2 by 3 is equals to what, 0.667, into this 11.74, Y is equals to minus 0.667, into this value 11.74, and Z equals to 1 by 3 P, 1 by 3 is 0.33, so 0.33 into P, that is 11.74, तीनों की values चेक कर लीजिए, तो इसको एक बार अगर हमने 0.667 से multiply किया, तो यह हमारे पास value है, 7.83, इतनी ही value negative है यह, तो यह minus 7.83, और, यह value है 3.87, तो यह हमारे coordinates मिल गए हमें, 0.bk, that is 7.83, minus 7.83, and 3.87, तो देखे, आपको समझा समझा करके बताने में, इस question में थोड़ा सा time लगा, या फिर आपको लगा होगा कि solution lengthy हो गया, लेकिन जब हमें procedure पता है, अगर मैं exam में solve करता, तो यह within 1 and half minutes में solve हो जाता, मतलब लग सकता था कि calculation थे थोड़े बहुत, तो 1 and half minutes लग सकता था, लेकिन 2 minutes time नहीं लगता, तो procedure आपको समझना है, और उसके according जो answer है हमारे पास, 7.83, minus 7.83, and, तो देखे, जो हमारे पास result आया है, आप लोग सभी comment section में, कि यह question बना था या नहीं, ठीक है, तो आपको total number of questions बताने हैं, कि हमने 12 number of questions ट्राई किये, कितने questions हम से solve हो गए, चलिए चलते हैं next question पर, तो next question, question number 6, बिलकुल easy question, a field is given as this, the angle between g and ax at point 2, 2 and 0, तो किसी दो vector के बीच का angle आपको find करना पता है, चाहे आप चाहें तो dot product use कर सकते हैं, आप चाहें तो cross product use कर सकते हैं, दोरों से ही आप angles find कर सकते हैं, क्योंकि आपको यह पता है कि अगर हम a dot b लिखते हैं, अगर हम vector a dot vector b लिखते हैं, तो value होती है magnitude of vector a, magnitude of vector b into cos of angle between them, अगर हम माल नहीं को उनके बीच का angle है, theta, ऐसे ही जब आप cross product लिखते हैं, तो a cross b की value लिखते हैं आप, magnitude of vector a, magnitude of vector b into sin of angle between them, और इसके साथ आप एक unit normal vector भी लेते हैं, क्योंकि यह vector product है, तो यह vector quantity है, आपको magnitude के साथ इसमें vector का direction भी होगा, तो किसी से भी, जैसे आप यहां से अगर overall a cross b का magnitude find कर लें, overall all a cross b का magnitude किसके बराबर होगा, magnitude of a, magnitude of b into sin theta के बराबर, तो यहां से आप sin theta अगर find करते हैं, तो sin theta कैसे मिल जाता, magnitude of vector a cross b divided by individual magnitudes, that is magnitude of a, magnitude of b, और यह a cross b कैसे find करते हैं, यह भी हमें पता है, अगर आप a cross b find करेंग तो जो matrix method हमने देखा था यहां पर हमारे पास space नहीं तो नहीं बता रहा हूं otherwise आपको पता है आपके notes में भी लिखे हुआ है तो या तो आप इस तरह से sine theta find कर लें and theta is equal to sine inverse of this value ले लिजिए तो आपको angle मिल जाएगा या फिर अगर आप dot product को use करेंगे तो यह हमारे पास दिख रहा है कि cos theta की value क्या हो जाएगी a dot b divided by magnitude of a into magnitude of b तो हम अगर इस result को use करें हमारे पास f और किसके बीच में पूछा गया angle g and x तो मतलब यह vector हमारा g होगा ठीक है यहां पर यह vector हमारा किस form में given होगा g के form में आपने question solve कर लिया होगा अगर आप बिना pause किये बिना try किये series को देख रहे हैं तो फिर आपको फाइदा नहीं होगा advantage आपको लेना है यहां पर हमारा काम तो lecture deliver करना है वो तो मैं करूंगा लेकिन आपको advantage तब होगा जब आप खुद से solve करेंगे देखते जाएंगे अगर बन गया तो confidence आएगा नहीं बना तो समझेंगे गलती कहां पर हुई वो mistake पता चलेगी अपनी वैसे तो यह question definitely बन गया होगा तो जी वेक्टर गिवन है और जी और AX के बीच में हमसे एंगल पूछा गया है तो AX मतलब यह एक वेक्टर है और यह भी एक वेक्टर है तो वेक्टर A की जगह पर है आपका वेक्टर G और वेक्टर B की जगह पर है आपका वेक्टर AX तो हम क्या लिख सकते हैं अगर हम लिखते वेक्टर यह हमारे पास गिवन है वेक्टर G क्य और इसका हमें एंगल देखना है किसके साथ? AX वेक्टर के साथ. तो AX वेक्टर के साथ जो हमारा एंगल होगा, वो एंगल हमें क्या मिलेगा? जो required एंगल है theta, that will be cos inverse of, जिस वेक्टर के बीच का एंगल देखना है, मतलब G और AX के साथ आपको एंगल अगर देखना है, तो G.AX divided by magnitude of G into magnitude of AX आपको करना है, अब AX तो unit vector है, तो definitely उसका magnitude कितना होगा? 1 होगा, और dot product आपको पता है, अगर आप यहाँ से G.AX देखेंगे, तो G.AX की value क्या होगी? सिर्फ AX.AX ही 1 होगा, तो मतलब G.AX की value कितनी आगए? G.AX की value आगए कितनी? Y. Y into 1, that is Y. AX.AX की होगे? 1. तो G.AX की value आपको पता चल गए. अब यह जो theta आपसे पूछा गया, एक particular point पर आपसे पूछा गया, कहाँ पर at 2, 2, 0 मतलब, यह जो आपको find करना है, यह देखना है, at 2, 2, 0 मतलब, X coordinate 2, Y coordinate 2, and Z coordinate 2. तो यहाँ पर जो हमारे पास G.AX की value आई यह Y है, तो theta is equals to लिखा आपने, cos inverse of, G.AX is Y, and divided by, G का magnitude कितना होगा? अगर आप यहाँ से देखें, magnitude of G, तो magnitude of G की value under root of, Y square plus Z square plus X square, तो यहाँ हमने लिखा, under root of Y square plus Z square plus X square, और हमें यह value कहाँ पर देखनी है, at 2, 2, 0, तो X, Y और Z की values put कर दीजे, पहले 2, 2, 0, तो value आगे हमारे पास, cos inverse of Y की जगर 2 upon, under root of 2 का square 4, plus Z square is 0, and plus again X square will be 2 square, that is 4, मतलब यह हमारे पास है, under root 8, under root 8 को हम 2 root 2 भी लिख सकते हैं, तो यह हमारे पास value हा गई, cos inverse of 2 upon 2 root 2, 2, 2 cancelled, मतलब हमारे पास result आया, cos inverse of 1 by root 2, और आपको पता है, कि cos 45 degrees is 1 by root 2, therefore cos inverse 1 by root 2 is what, pi by 4 और 45 degrees, तो यह एक line का question था, angle is 45 degrees, that is option A is correct for this question, तो होब कि 100% students ने, जिनोंने भी try किया होगा, इस question को तो at least आपने करी लिया होगा, बस मैं आपको थोड़ा सा confident रखना चाहता हूँ, सबसे important gate की exam में confidence है, जब आप exam में enter हो रहे हैं, अगर उस दिन आपको यह लग रहा है, कि question paper कैसा भी आजाए, out of 60, at least 50 तो मैं solve कर लूँगा, इसका मतलब है कि आप उस दिन 50 से ज़्यादा question solve करने वाले हैं, और अगर gate के exam में in करते time पर आपको ऐसा लगा, कि यार मैं तो easy question भी नहीं कर पाऊँगा, मैं तो सारी चीज़ें भूल गया हूँ, मुझे तो practice नहीं की, मैंने याद नहीं आरा कुछ, मतलब है कि आपका paper बेगडने वाला है, तो एक positive mindset के लिए ज़रूरी है, throughout the preparation, आप अपने confidence को boost करते रहें, तो आप अपने confidence को boost करते रहें, अब ये question मैंने क्यों रखा, क्योंकि कई students इस type के questions पढ़ते हैं, और उनको लगता है कि ये question tough है, जैसे ही हमारे पास question given है, vector field is given as, G vector आपको given है, the equation of the surface M, on which magnitude of G is 60, अब ये समझ मने आता हम कैसे ऐसा surface की equation कहां से बना है, ये सब चीज़ें तो बहुत mathematical चीज़ें हैं, हमें नहीं पता, आपको सिर्फ ये देखना है कि यहाँ पर given क्या है, एक M ऐसा हमें surface देखना है, जहाँ पर magnitude of G की value 60 हो, तो अगर आपको ये vector G given है, तो आप इस vector G का magnitude calculate कर सकते हैं, उसको 60 से equate कर दीजिए, जो equation बनेगी, वही equation आपका answer है, मतलब ये एक line का question है, यहाँ रखने का purpose बस ये है, कि आपको इस type के questions पढ़कर, जो डर लगता है, वो चीज़ें दिमाग से हंटा दीजिए, ये बिल्कुल easy चीज़ें, तो अगर हमारे पास देखें कि result क्या आएगा, तो G vector हमें given है, 12xy plus 6 into x square plus 2, तो हमारे पास कि G vector given है, that is, 12xy ax plus 6 plus x square, और 2 plus x square, 6 into x square plus 2, x square plus 2, ay and plus 18z square az, अगर हम इसका magnitude find करें, इस G का magnitude क्या हो जाएगा, under root of x component square, that is, 144x square y square, plus y component का square, 6 का square आगया 36, a plus b के whole square से open कर दीजिए, तो a square plus 2ab plus b square, और फिर से z component का square, that is, 144z to the power 4, अब आपको यह जो magnitude given है, यह कितना given है, बोला गया आप से, कि यह जो magnitude है, हमें वो surface चाहिए, जहां पर इस G का magnitude 60 हो, तो आपने क्या किया, इस magnitude की value को put कर दिया, 60, 60 बोला गया है, येस, अब अगर आप यहां से square root अटाना चाहते हैं, स्रितब square कर दिजिए, तो क्या result आगया देखिए, इस 144x square y square, plus 36x to the power 4, plus, okay, it will be 2ab, so, 2 into 2 will be 4, यह हमारी value क्या होगी, 4x square, so 36 into 4 से value कितनी हैं आगई, 144x square, and plus 36 into 4, that is again 144, and plus it is 144, z to the power 4, इसकी value, यहां से square root हटाया, तो 60 का square किया आपने value आई, 3600, ठीक है ये, अब अगर आपको दिख रहा है यहां से, ठीक है, अगर हम 36 का factor हमें सब में से common लिख रहा है, तो अगर हम यहां से 36 common कर लें, तो हमारे पास value आजाएगी 4x square y square, plus x to the power 4, plus 4x square, plus ये value constant 4, plus 4z to the power 4, ओके यहां पर हमने, ठीक है, 18 का square किया आपने, it is not 144, 18 square is what, 18 into 18, क्ये result आजाएगा, 144, carry 14, and 18 plus 14, that will be 32, मतलब ये हमारे पास result है, 324, ये result कितना है हमारा, 324, it is 324, और 324 में से, अगर हम 36 common कर लेंगे, ये हमारा 18 into 18 है, 36 common कर लिए, मतलब 18 into 2 common कर लिए, तो यहां कितनी value बच गई, ये value बच गई 9, it is equals to, 36 आपने common लिए है, 36 से divide कर दीजिए, तो इधर 100 आएगा, एक constant term 4 यहां भी है, इसको दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे, तो हमारे पास finally जो result आ रहा है, जो आपका surface है उसका, उसकी equation हमें मिली 4, x square y square, plus x to the power 4, plus 4 x square, इस 4 को दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे, plus 9 z to the power 4, is equals to, 36 से divide करते तो value होती 100, और उसमें से हमें subtract करना है 4, तो 100 minus 4, that is equals to 96, तो ढूंड लीजिए, आपका option कौन सा है, जिसमें 4 x square y square, plus x4, plus 4 x square, plus 9 z4 हो, तो 4 x square y square, plus it is not 4 x4, हमारे क्या मिला है, हमें सिर्फ x4 मिला है, मतलब यह option नहीं है, यह 2 x square है, यह नहीं हो सकता, यह भी नहीं हो सकता, इसको देखिए, 4 x square y square correct है, 1 x4 है correct है, 9 z4 correct है, 4 x square correct है, चेक कर लेते हैं, yes it is 4 x square, मतलब यह जो option D है, यही आपका correct option है, इस particular question के लिए, तो बताएंगे एक बार, उनको यह questions देखकर समझना है, कि कोई tough questions नहीं है, बहुत easy questions है, बस आपको अपने मंद से direct आना है, चलिए ऐसा ही एक और question मैं आपके लिए लेकर आएं, अब जैसे यह 2 questions हैं हमारे पास, दोनो questions read कीजिए, इसको मैंने एक ही question नाम दिया है, question number 8, जबकि इस दो questions है लग लग, तो इसको मैंने आपको बता दिया, अब आप इसमें try कीजिए, कि बिलकुल easy question है, तो सब लोग pause करके try कीजिए, और बताइए, solution हुआ या नहीं हुआ, चलिए तो आपने try कर लिया होगा, और मैं बहुत sure हूँ कि, अब आपने इस question को solve भी कर लिया होगा, तो देखिए question क्या था हमारे पास, एक vector field given है, e is equals to 4xy square plus, चलिए पहले question को हम ले लेते हैं, vector field e given हमें, 4x square, xy square, 4xy square, ax, plus, 2y sin 2xy, plus 2y, sin 2x, ay, and plus, y square sin 2x, az, y square sin 2x, az, पूछा क्या गया हम से, देखिए पूछा क्या गया, वो surface क्या होगा, जहांपर कि हमारा इस vector e का y component क्या हो जाए, 0 हो जाए, आपसे वो surface पूछा गया, जहांपर y component 0 हो जाए, कितना simple है, इसके y component की value हमें पता है, इसका जो y component है, that is e y, that is equals to 2y sin 2x, अब हम चाहते हैं कि यह जो e y है, for e y equals to 0, तो क्या-क्या possibilities हैं, जिससे कि हमारा यह y component 0 हो जाए, या तो अगर आप क्या put कर दें, case 1 आप ले सकते हैं, case 1, that is, case 1, that is if, y equals to 0, अगर आपने y 0 ले लिया, तो 0 into anything is worth 0, तो अगर y 0 होगा, तो उस case में आपका e y क्या मिल जाएगा, आपको 0 मिल जाएगा, पहली चीज, 2 तो constant है, दूसरा जो factor है, इसमें वो क्या है, sin 2x, तो case 2 क्या ले सकते हैं आप, case 2 ले सकते हैं आप, कि अगर हमारा sin 2x 0 हो जाए, अगर sin 2x 0 हो जाए, तो भी हमारा क्या हो जाएगा, e y 0 हो जाएगा, तो भी e y हमारा 0 हो जाएगा, y component will be 0, अब sin 2x 0 हो, तो अगर आप मान ले sin theta, तो sin theta 0 कब होता है, जब-जब हमारा theta क्या हो, n pi का integer multiple हो, मतलब, आप लिख सकते हैं, sin 2x is equals to sin n pi, sin n pi, जहाँ पर n की value 0, plus minus 1, plus minus 2, plus minus 3, आप कुछ भी ले सकते हैं, दोनों तरफ अगर आपने sin, एक्वेट के जो angles हैं, तो आपको value मिली 2x is equals to n pi, therefore x is equals to what, n pi by 2, जहाँ पर n की value हमारी vary कर सकती है, कहां से कहां तक, 0, plus minus 1, plus minus 2 and so on, plus minus 1, plus minus 2 and so on, up to infinity, तो मतलब, अगर हम x की value, या तो 0 ले ले, तो भी y component 0 होगा, अगर हम x की value, pi by 2 ले ले, 3 pi by 2 ले ले, pi ले ले, 4 pi ले ले, उन सभी cases में हमारा e y component आएगा, वो क्या आएगा, 0 आएगा, तो हम अगर हम अपने options को देखें, तो बोला गया कि किस surface पर हमारा y component 0 हो जाएगा, तो पहला आपको given है plane y equals to 0, एक surface y equals to 0 मतलब, जहां पर y coordinate की value constant है, मतलब वो y direction का surface है, और वो उस constant की value कितनी है 0, तो अभी हमने देखा कि अगर y 0 हो जाए, यहां अगर आप y 0 पुट कर देंगे, तो यह term 0 हो जाएगा, मतलब यह तो correct है, हमें यह पता चल गया, कि यह हमारा option correct है, यह हमारा option correct है, दूसरा plane x equals to 0, अभी हमने लिखा कि x की value n 5 by 2 में, 0 plus minus 1 plus minus 2 कुछ भी हो, तो n अगर 0 लेंगे, x की जगा 3 pi by 2 ले लेंगे आप, तो sin 3 pi आपको मिलेगा, sin 3 pi की value 0, तो यह पूरा component क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, इसलिए यह भी आपका correct है, इसका मतलब, जो correct option है, वो कौन सा है, it is the correct option, that is all of these surfaces, on all of these surfaces, we'll be having the y component of this electric field, will be 0, इसी तरह बस आप अगर यहां से देखते हैं, अब आप से बोलागे दाए, vector field e is given as, आपके पास एक vector field है, पुछा गया कि किस reason में, यह पूरा का पूरा vector ही 0 हो जाएगा, यह e vector ही 0 हो जाएगा, तो इसमें से देखिए, कौन सा ऐसा term है, जो कि आपको x, y, z और तीनों components में आपको देख रहा है, तो आपको देखिए, अगर यहां से तो y square है, यहां पर y है, यहां पर भी y square है, अगर हम मतलब हम, अगर y की value को हम 0 ले लेते हैं, अगर हम y equals to 0 ले लेंगे, तो यहां भी 0 हो जाएगा, x component, हमारा vector ही क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, तो इसलिए यही आपका correct option है, अगर आप x equals to 0 लेते, तो क्या होता, y और z component तो 0 हो जाते, लेकिन x component बच जाता, मतलब vector आपका totally 0 नहीं होता, अगर आप z equals to 0 लेते, तो क्या होता, x component 0 हो जाता, लेकिन y और z component 0 नहीं होते मतलब ये तो हो नहीं सकता x equals to n pi by 2 लेते तो अगर आप देख रहे हैं यहां से तो ये component 0 नहीं होगा क्योंकि n pi by 2 करने पर आपको यहां से क्या value मिलेगी 2 into n pi by 2 that will be 2 n pi and cos n pi is minus 1 to the power n तो ये दोनों components तो 0 हो जाते लेकिन x component 0 नहीं होता तो इसलिए y equals to 0 वो plane है जो कि आपके x, y, z तीनों components को 0 बना देगा मतलब overall आपका vector ही क्या मिलेगा आपको 0 मिलेगा ठीक है तो चलिए next हम देखते हैं question तो मुझे लगता है अब इस type के question जब आपके सामने आएंगे तो आपको समझ में आगया होगा कि कितने easy questions है देखा और answer किया वाले questions है लेकिन अगर आपको थोड़ा सा इन चीजों को लेकर घबराट अगर होती है तो फिर ये question पढ़के हमें समझ में नहीं आता कि हम कैसे decide करें किस plane में 0 होगा चलिए तो मुझे लगता आगे आप लोग इस चीज का ध्यान रखेंगे तो मैं बिलकुल अभी जो ये beginner जो हमारा first lecture है ये actually it is dedicated to the pure tyro जो एकदम ही beginners हैं उनके लिए हम ये lectures यहाँ पर लेकर आए दिरे दिरे हमारे questions का level बढ़ेगा definitely आप enjoy करेंगे चलिए next question आपके लिए screen पर है pause कीजिए वीडियो को और solve कीजिए इस question को ठीक है तो आपने solve कर लिया होगा ठीक है चलिए question में क्या given है हमारे पास दो vectors है origin से extended है R1, R2 पूछा गया है कि उस triangle का area क्या होगा जो इन दोनों vector से defined होता है बिल्कुल easy question और बिल्कुल basic question जो कि हमें पता है कि अगर हमारे पास यह origin है अगर यह हमारा एक vector है vector A और कोई यह हमारा एक दूसरा vector है vector B ठीक है अगर हमारा यह हमारे पास दो vectors है अगर हमारे पास एक यह vector है vector A और हमारे पास अगर यह दूसरा एक वेक्टर हो, यह अगर हमारे पास है वेक्टर भी, तो आपने क्या पढ़ा है, कि अगर हम इन दोनों वेक्टर का क्रॉस प्रोड़क्ट लेते हैं, तो उस क्रॉस प्रोड़क्ट का जो मैगनिट्यूड होता है, उस क्रॉस हम का हमें एडिया देता है मतलब आगर आप यहां से एक वर्चुल एपरड़नोगराम करते पॉस पैडल लोग्राम का यहा होता हो आपको किसे मिलता he आपको वेक्टर X Vector V で so far अब 들고 This separation within two parts pros कर देंगे तो मतलब यह हम दो पार्स में डिवाइट करेंगे इस पैललोग्राम को अगर at या तो हमसे पूछ आइस होगी 1 वाइट्थू टाइम्स मेगरिट्व ओफ एग्रॉस बी आप कैसे हैं तो यह आप calculate करते हैं Cartesian coordinate system में अगर मैं इन जेनरल लिखूं तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं A x B के लिए जो मैंने आपको बताया है कि किसी भी coordinate system में अगर है तो उस case में H1 AU, H2 AV, H3 AW यहाँ पर क्या होगी value जो आपके components है AU, AV, AW AU, AV, AW यहाँ पर जो दूसरे components हैं आपके वो मतलब कि BU, BV and BW तो यहाँ पर हमारे Cartesian coordinate system में तो यहाँ पर हमें कोई tension ही नहीं यहाँ पर हमारे vectors Cartesian coordinate system में given है तो यहाँ पर directly क्या result आजाएगा हमारे पास यहाँ पर आजाएगा A x, A y, A z यहाँ पर A का x, y और z component यहाँ पर B का x, y और z component तो A, B के जो components हैं वो क्या है R1, R2 के नाम से given है तो इसको हम R1, R2 लिख लेते हैं ठीक है किसे कोई problem नहीं है R1, R2 के नाम से आपको given है R1 cross R2 तो यहाँ से R1 cross R2 पहले हम निकाल रहे है R1 के जो components है that are 4, 3 and minus 2 यह हमारे पास values है 4, 3, minus 2 और R2 के जो components है 3, minus 4 and minus 6 3, minus 4 and minus 6 क्या हो जाएगा इस determinant की value चेक कीजिए तो A x के साथ coefficient के आएगा इस column इस row को हटा दिया हमने minus 18 and minus minus plus हो गया लेकिन बीच में हमें minus sign लेना है तो minus 18 and minus 8 मतलब यह value कितनी आ गई minus 18 minus 8 that will be minus 26 minus 18 minus 8 that will be minus 26 ठीक है फिर minus sign के साथ अगला अप लेते हैं A y इसके coefficient देखिए इस column को हटा दिजिए इस row को हटा दिजिए 4 into minus 6 is minus 24 and minus of minus 2 into 3 that is minus 6 minus of minus 6 मतलब यह value क्या हो जाएगी plus 6 हो जाएगी और z के components अगर आप देखेंगे az के साथ तो आपने इस column और इस row को हटाया 4 into minus 4 is minus 16 and minus 9 तो यह आपके पास result आया minus 16 minus 9 मतलब हमारे पास यह vector जो आ रहा है that is minus 26 a x minus और यह minus it is minus 18 minus 18 और यह minus मिलकर प्लस हो जाएगा 18 a y और यह आपकी value है minus 25 a z तो इसके magnitude को हमें क्या करना है 1 by 2 से divide करना तो इसका magnitude कैसे मिलेगा हमें यह आपको vector r1 cross r2 मिला भी r1 cross r2 जिसकी value आपको मिली है minus 26 a x plus 18 a y and minus 25 a z चेक कर लेते हैं यह यह vector हमारा yes तो इसका magnitude हमने find किया magnitude of r1 cross r2 तो यह value हो गई under root of 26 का square 676 minus sign plus हो गया 18 का square अभी हमने find किया था 324 and 25 का square is 625 रिसल्ट चेक कर लेते हैं कितना हरा हमारे पास नटे इस 676 plus 324 and plus 625 1625 square root is 40.311 इस 40.31 तो इसलिए अगर हम area of the triangle की बात कर लेए तो area of triangle की value क्या आ जाएगी area of triangle is equals to 1 by 2 times this magnitude that is 40.31 तो यह value कितनी आ गई 20.15 इतनी square unit हमारा answer है तो इसके according आप अपने options को check करेंगे तो 20.15 is the correct option अब देखें यहाँ पर इसी को और और कैसे find कर सकते थे यह तो हमने vector point of view से find किया अब अगर मतलब cross product के तुरू find किया इसी को अगर कोई और करना चाहता तो दो vectors हैं आपके पास अगर आप यह मालने की यह origin से अगर extended vectors है तो एक vector के लिए आपके पास 4ax3ay-2az मालीजिये कि हम कहें कि हमारे पास यह कोई point है origin तो एक vector है आपके पास अगर हम इसका position vector कहें कि r a हमारे पास यह जिसको r1 नाम से दिया गया तो यह distance कितना होगा यह जो vector है आपके पास r1 उसका जो magnitude होगा वो इस distance की value होगी एक दूसरा आपके पास vector है जिसको आपने r2 नाम दिया है तो यह आपका vector है r2 इसको आप अगर position vector मान लेंगे तो यह rb अगर हम इसको नाम दे दे तो उस r2 का magnitude होगा वो आपको यह distance बताएगा तो अगर आपको यह distance पता है तो आप इनके बीच का distance vector find कर सकते हैं यह आपको क्या मिलेगा r a b that is r b minus r a vector के form में देखेंगे तो या फिर अगर हम इसका magnitude चाहेंगे तो यहाँ पर भी इसका magnitude ले लीजिए तो आपको एक triangle मिला जिसके तीनों का magnitude आपको पता है यह किसका magnitude है यह magnitude है हमारे r1 vector का यह किसका magnitude है यह vector है हमारे r2 vector का magnitude और यह क्या हमारा it is magnitude of r2 minus r1 यह तीनों distances आप find कर लेंगे अगर मालीजी हम इसको नाम दे दे let's say it is a, let's say it is b and let's say it is c तो triangle का idea हम कैसे calculate करते हैं हमें पता है triangle का idea is equals to under root of s into s minus a, s minus b and s minus c यह result भी आपको पता होगा where s is semi perimeter that is a plus b plus c by 2 तो अगर आप इस result के through भी देखेंगे तो भी आपको इतना ही result मिल जाएगा यही आपके triangle का area हैगा तो इतना करना यह थोड़ा ज़्यादा time taking है cross product को use करेंगे तो easily area find कर लेंगे इसी तरह अगर आपके पास 3 vectors given होते तो वहाँ पर आपसे parallelo pipe जो form होता है तीनों वेक्टर के तुरू उसका area आपसे या उसका volume आपसे पूछाया सकता था वह सभी चीज़े हमने देखी है vector triple product के तुरू हम कैसे find करते हैं तो जो भी चीज़े हमने लिखी हैं आपके पास जो notes है वह आप अच्छे से रखिएगा और अगर आपके पास notes नहीं है तो यहाँ पर मैं एक चीज़ और करना चाहता हूं आप YouTube students के लिए कि जो paid class के notes है अगर आप लोगों का यहाँ पर engagement है आपका अगर मुझे दिखेगा कि आप लोग questions कर रहे हैं प्रैक्टिस कर रहे हैं YouTube से कुछ सीखना चाहते हैं गेंड करना चाहते हैं तो believe me हम जितने भी teachers हैं खासकर एड़ा 24-7 में हम आपको जितनी हमसे possible होगी हम help करना चाहते हैं जो paid class के notes हैं कि आप कहेंगे तो मैं फर्स चैप्टर सेकेंड चैप्टर के आपको नोर्स की पूरी PDF आपको ले दूँगा उसके तुरू भी आप इसी साल एंड्रोल कर लें अगर आप कहीं से भी अगर आप YouTube से पढ़ेंगे और आपने बहुत अच्छा कोशिश करेंगे करने की चलिए next question फिर से एक बहुत easy question given है बस आप इसको try कीजिए question solve कीजिए और confidence gain कीजिए चलिए तो मझे लगता है आपने solve कर लिया होगा देखिए कितना simple question था हमें इस vector के साथ ay का dot product लेना है और उसका double integration लेना है double integration में ध्यान के रखना है बस आपको जो यहां पर पहले given है मतलब यह जो पहला integration ही उसके limit बता रहा है यह z के limit आपको given है 0 to 2 और यह x के limit सा आपको given है it is x equals to 0 to 4 and it is z equals to 0 to 2 यह तो यह आपको identify करना था ठीक है और आपको यह कहां पर बताया गया in the plane y equals to 7 जहां पर मतलब y क value 7 constant है हमें एक ऐसे surface पर यह double integration निकालना चाहते हैं जो y direction का surface है और उस पूरे surface पर x और z तो change हो रहे होंगे लेकिन y की value constant है कितनी 7 तो देखिए हमारे पास vector f हमें f dot ay लेना है तो सबसे पहले f dot ay की value क्या आजाएगी f dot ay जब हम इसका ay के साथ dot product करेंगे तो सिर्फ ay dot ay 1 मतला f dot ay की value आजाएगी yz f dot ay की value कितनी आगे हमारे पास yz तो हमें yz को integrate करना है with respect to z and x और यह हमारे पास limits है तो बिल्कुल एक लाइन में answer आजाएगा आपके पास यह जो integration हमें given है that is integration for z equals to 0 to 2 and x equals to 0 to 4 f dot ay की value हमने देखी कितनी आई yz हमें इसको z और x के respect में integrate करना है y की value हमें जहां पर integrate करना है given है कितनी y equals to 7 constant तो इस y को हम 7 constant बाहर ले सकते हैं z के respect में integrate किया आपने z dz को तो value कितनी आई z square by 2 इसमें limits put कर दीजे कितनी 0 से लेकर 2 तक और उसके बाद फिर आपके पास एक और चीज़ के है dx dx का integration क्या आजाएगा x और इसमें limits put करनी है आपको कहां से कहां तक 0 से 4 तक तो यह result कितना आगया 7 by 2 into z square में 2 put करेंगे तो 4 minus 0 that is 4 only और यहां पर भी क्या value आजाएगी 4 minus 0 that is 4 मतलब यह value आगई 2 तो 7 into 2 is 4 into 2 is 8 and 8 into 7 is what 56 मतलब आंसर कितना आगया आपके पास 56 square unit तो यह 100% student ने इस question को solve कर लिया होगा ठीक है तो आज आपने अगर 10 question भी solve किये तो आपको अच्छा लगेगा तो यह हमारे पास result कितना आगया option b that is 56 चलिए next question easy easy questions आपको मिलेंगे आज question number 11 देखिए पढ़िए solve कीजिए चलिए तो आपने solve कर लिया होगा क्या given है हमारे पास two points in cylindrical coordinates are given as this हमें पूछा गया unit vector at a towards b हमारे पास यह point है यह point है a जिसके coordinates हमें अभी cylindrical के case में given है cylindrical के coordinates है 5 70 degrees and minus 3 5 मतलब यह row की value है 70 degrees मतलब यह 5 की value है and minus 3 मतलब यह z की value है ठीक है यह हमारे पास z की value दूसरा point है b जिसके coordinates है 2 minus 30 and 1 दूसरा हमारे पास की point है b जिसके cylindrical coordinates है 2 रो की value 2 5 की value minus 30 and जैड की value कितनी बन जैड की value कितनी है वान हमसे पूछा गया कि एक यूनिट वेक्टर जो की हमारा कहां से कहां डिरेक्टेड होगा एसे बी की तरफ जो डिरेक्टर होगा अगर आप मान लीजी कि यहाँ पर आपके पास origin अगर यह origin है origin तो इसके coordinates फिर से कितने है, जिरो, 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 तो अगर आप origin के respect में इस point का position vector define कर लें, देखे position वेक्टर या distance vecter जब हम define करते है तो x, y, z coordinates में define करते हैं तो यह position वेक्टर अगर आप इसको nam देदे, let's say it is ra, यह तो आपको पता है जो इस point के coordinates है अगर आप उसको x, y, z coordinates find कर लेंगे तो x, ax, plus y, ay, plus z, az से आपको क्या मिल जाएगा इस point का position vector मिल जाएगा ऐसे ही b point का position vector आप find कर सकते हैं इसको हम rb नाम दे देंगे इस point को coordinates को अगर change कर लें Cartesian में तो हमारे पास directly इसके position vector r2 मिल जाएगा अगर हम a से b को मिलाने वाली line देखें तो यह हमारा distance vector कहलाएगा rb यह भी हम discuss कर चुके हैं पहले ही कुछ questions में और इस rb के along अगर हम इस direction को extend करते हैं तो इसी direction में हमें unit vector चाहिए हमें इस direction में unit vector चाहिए मतला हमें क्या चाहिए a a b cap तो आपको जो unit vector चाहिए a a b cap इसकी value क्या होगी vector distance vector r a b divided by magnitude of distance vector r a b इसके लिए हम क्या करेंगे पहले a और b के coordinates find करेंगे किसमें in Cartesian coordinates तो Cartesian में आने के लिए आपको क्या पता है x equals to हम क्या लेते है value rho cos phi y equals to हम क्या लेते है rho sin phi और z की value दोनों में same होती है that is z मतलब अगर हमें इसके a point के coordinates चाहिए तो for point a point a के Cartesian coordinates अगर हम देखेंगे x की value कितनी होगी rho given है 5 तो 5 cos phi की value given 70 degrees y coordinate की value कितनी होगी rho sin phi that is 5 sin 70 degrees और z component तो दोनों में same होगा अगर वहाँ z की value minus 3 है तो यहाँ पर भी minus 3 होगी ऐसे ही अगर आप देखें for point b अगर point b के लिए देखेंगे तो x coordinate again rho cos phi rho की value given है 2 तो 2 into cos minus 30 degrees cos आपका even function है cos minus theta cos theta के बराबर होगा y is equal to rho sin phi that is rho sin minus 30 degrees यह value minus theta आएगी sin minus theta is minus sin theta और यहाँ भी z coordinate same होगा z की value कितनी है 1 चलिए अब हम इनकी values देख लेए तना calculator से एक बार तो हमारे पास जो values है that is 70 cos 0.34 into 5 यह value आगे 1.71 तो यहाँ से हमारे पास जो values आ रही है x equals to 1.71 y is equals to 70 हमें sign में देखना है और उसको multiply करना है 5 से तो यह value आगे 4.698 बतलब हम 4.79 ले लेते हैं 4.7 ले लेते हैं मतलब ठीक है और z component तो हमें पता है कितना minus 3 यहाँ देखिए x की value क्या आ जाएगी cos 30 is root 3 by 2 that is 0.866 into 2 तो यह value आगे हमारे पास 0.866 into 2 that is 1.73 x is 1.73 y is equals to sign 30 is 1 by 2 row की value आपको 2 given है 2 की value given है 2 तो sign minus 30 is minus 1 by 2 तो 2 into minus 1 by 2 is what minus 1 और z की value तो same है कितनी 1 जैड की value same है 1 तो अब इन points के हमें coordinates मिल गए किसमें Cartesian system में क्या-क्या values हैं इसी के हम Cartesian coordinates कहेंगे 1.71 4.7 and z coordinate is minus 3 इस point के Cartesian coordinates हम कहेंगे कितने हैं यह 1.73 then minus 1 and 1 तो हमें vector r a b कैसे मिलेगा हमें हमें अगर a point के coordinates पता चल गए है तो हम vector r a लिख सकते है vector r a is what जो points आपके coordinates हैं वही x y z के साथ लिख दीजिए unit vectors के साथ तो आपको position vector मिल जाएगा तो it is 1.71 4.7 and minus 3 so it will be 1.71 ax plus 4.7 ay and minus 3 az b point के coordinates आपने find कर लिए तो उसका position vector आप लिख सकते हैं 1.73 ax क्या-क्या values है 1.73 minus 1 that is minus ay and plus 1 az एई है values 1.73 minus 1 and 1 ठीक है तो यहां से आपको चाहिए r a b distance vector तो r a b is equals to vector r b minus vector r a 1.73 minus 1.71 करेंगे तो यह value आजाएगी 0.02 ax minus 1 minus 4.7 मतलब minus 5.7 ay and 1 minus of minus 3 मतलब plus 4 az यह हमें vector मिल गया इसका magnitude find कर लेते हैं तो magnitude की value क्या होगी under root of 0.02 का square point 0004 yes check कर लेते हैं इसी से हम रख कर लेते हैं सारी values तो next हमें लेना है 5.7 का square that is 5.7 square is 32.49 and plus 4 square is 16 तो यह हमारे पास value हागी plus 0.0004 plus 16 and its square root is 6.96 6.96 हमारे पास यह value आगे therefore unit vector in the direction of that rab to aab cap is equals to यह हमारे पास vector है 0.02 सभी को यह magnitude से divide कर देना है ax minus 5.7 ay and plus 4 az divided by 6.96 तो यह हमारे पास 1 divided by 6.96 is 0.82 ay and 4 upon this value that is 4 upon 6.96 is 0.57 az तो 0.002 minus 0.82 and plus 0.57 इसके according आपने अगर options देखे अपने अगर देखें अगर देखें अगर देखेंगे यह option आपको correct दिख रहा 0.003 minus 0.82 and 0.57 मतलब इस question के लिए आपका option d correct है ठीक है तो चलिए मुझे लगता है सभी लोगों ने इस question को भी solve कर लिया होगा तो last question आज के इस session का मैं यहां पर ले रहा हूं और next session में हम vector calculus की बात करेंगे तो चलिए इसको pause कीजिए और solution find कीजिए चलिए तो बिल्कुल simple question था और definitely आप लोगों ने इसको solve कर लिया होगा देखिए यहां पर हमारे पास क्या given है एक vector given है Cartesian coordinate system में और simply हमसे यह cylindrical coordinate system में पूछा गया तो हमें क्या पता है जब भी हमें dot product हमें अगर component चाहिए मितला अगर आपके पास कोई vector d है Cartesian coordinate system में होता तो क्या लिखते हम tx ax plus dy ay plus dz az ठीक है अगर हम यही vector cylindrical में लिखना होता तो क्या लिखते हम t row a row plus d5 a5 plus dz az अगर यही spherical coordinate system में लिखना होता तो क्या लिखते हम d is equals to e r a r plus d theta a theta and plus d5 a5 तो अगर हम किसी भी coordinate system में cylindrical में है तो x y z coordinates होंगे वहाँ पर स्फेरिकां Cartesian में cylindrical में row 5 z components होंगे आपके spherical में r theta 5 components होंगे तो हम इसको find कैसे करते हैं जैसे अगर हमें d row find करना है तो हमें पता है कि जिस direction का आपको component चाहिए किसी vector का तो vector को उस direction के unit vector के साथ simply आपको multiply कर लेना होता मतलब आपको d row कैसे मिल जाता किसी भी coordinate system में vector given है अगर उसका रो direction के unit vector के साथ कर लेंगे dot product तो आपको क्या मिल जाएगा d row component मिल जाएगा ऐसे ही d 5 component कैसे मिलता आपको vector d का फाई के direction के unit vector के साथ dot product z कैसे मिलता vector d का z component के direction के unit vector के साथ dot product तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका d vector किस coordinate system में given है बस आपको उन coordinate system के unit vector का product पता होना चाहिए a5 a row और a z के साथ ऐसे ही अगर हमें r theta phi calculate करना होता component तो dr हम लिखते vector d dot ar d theta हम लिखते vector d dot a theta and d5 हम लिखते vector d dot a5 तो इसके लिए हमने क्या देख रखा है हमने इसके देख रहा है कि हमें dot product tables पता होने चाहिए तो क्या है वो dot product tables आपने देखा है जैसे ax ay az a row a5 az जब हम इनका dot product लेते हैं axyz का row 5z के साथ तो आपके पास यह value थी that is cos phi minus sin phi 0 sin phi cos phi phi 0 and 001 जिससे कि आपने देखा था कि अभी जो हमने find किया अगर हम इसी को अगर matrix form में लिखना चाहिए तो directly आपके लिख सकते हैं कि अगर आपको x y z component चाहिए और अगर आपके पास row 5z components हैं अगर आपके पास row 5z components already हैं row 5z components तो हमारे पास क्या होगा directly यह value cos phi minus sin phi 0 sin phi cos phi 0 and 001 से अगर आप इनको multiply कर देंगे तो जैसे x की value आपके इस row को इसके साथ multiply कर दीजिए तो आपको यह values मिल जाती है या फिर आपने यह भी देखा कि अगर हमें a row a5 az चाहिए a row a5 az अगर चाहिए तो यहां पर हमें अगर हमारे पास x y z components हैं अगर हमारे पास x y z components अगर हैं तो हमारे पास की value कैसी आती है cos phi इसी का बस आपको conjugate ले लेना होता है that is cos phi transpose actually cos phi minus sin phi 0 sin phi cos phi 0 and 001 अगर यही चीज हमें देखनी हैं किस किस के बीच में dot product आपके cartesian और spherical के बीच में तो वहां पर हमारे पास कैसी value थी अगर हम देखते ax ay az का dot product किस के साथ r theta and phi के साथ तो यह हमारे पास इस table को भी हमने define किया हुआ है क्या थी हमारे पास value sin theta cos phi cos theta cos phi minus sin phi it is sin theta sin phi cos theta sin phi cos theta sin phi and cos phi and it is cos theta minus sin theta and 0 तो इस dot product से आपको cartesian और cylindrical के बीच की values मिल जाएंगी ऐसे ही आपने cylindrical और spherical के बीच में भी लिखा था तो यह सारी चीजें आपको पता हैं यहां पर हमारे पास cylindrical में vector given है और हमें cartesian में vector given है और हमें cylindrical चाहिए तो यहां पर हमारा जो vector given है वो देखे क्या given है आपको आपका vector given है x upon x square plus y square ax plus y upon x square plus y square ay ठीक है यह हमारे पास vector given है क्या हमारा vector vector d given हमें x upon x square plus y square ax and plus y upon x square plus y square ay मतलब यह vector का x component है यह vector का y component है अभी हमने कहा कहा कि अगर हमें vector का cylindrical में convert करना मतलब हमें दी रो दी फाई और दी जड़ अगर चाहिए तो इसको हम कैसे find कर लेंगे जो हमारे पास x y z components x component कितना है x component है x upon x square plus y square y component है y upon x square plus y square और z component नहीं दिख रहा मतलब कितना है जीरो अगर हम इसको multiply करें रिटली किस matrix के साथ cos phi minus sin phi 0 sin phi cos phi 0 and 001 के साथ तो हमें क्या मिल जाएगा इस पहले रो को इस column के साथ multiply करेंगे तो पहला रो component 5 component z ऐसे हमें मिलती जाएंगी अब important क्या है कि वह जो वेक्टर आएगा अगर आपको cylindrical coordinate system में वह वेक्टर find कर रहे हैं तो cylindrical coordinate system में x y z नहीं होते वहां क्या होते हैं तो अगर आप यह जो values हैं यह x y z के terms में लिखी वी अभी आपको पता है कि x is equals to rho cos phi y is equals to rho sin phi and z equals to z जिससे कि आपको यह भी पता है कि अगर हम under root of x square plus y square देखें तो इसी की value हम क्या लिखते हैं रो लिखते हैं मतलब हमारे पास यह जो values given हैं अगर हम इनको पहले convert कर लें सो हम इसको लिख सकते हैं x को लिखा हमने rho cos phi और divided by x square plus y square को हम rho square लिख सकते हैं मतलब यह value कितनी है 1 you got लिख सकते है रो sin phi और divided by x square plus y square को फिर से हम row square लिख सकते हैं मतलब यह 1 upon row sin phi है और यह तो 0 ही है तो अगर आप इन दोनों को multiply कर लेंगे तो आपको d row d phi और dz components मिल जाएंगे तो देखें क्या होगी values अगर आपने row component देखा तो d row की value इस पहले row को इस column के साथ multiply करना है तो cos phi into 1 upon row cos phi that is 1 upon row into cos square phi plus sin phi into 1 upon row sin phi that will be 1 upon row into sin square phi और 0 into 0 that is 0 तो यह हमारे पास क्या आया row component आया 1 upon row common कर लेंगे तो cos square phi plus sin square phi की value कितनी हो जाएगी 1 मतलब यह value कितनी हो जाएगी total it is nothing but 1 upon row only यह हमारे पास row component आया 5 component क्या होता इस second column को इस second row को इस column के साथ multiply करेंगे तो minus sin phi into 1 by row cos phi that will give you minus 1 by row sin phi into cos phi plus cos phi into 1 by row sin phi so it will be 1 by row cos phi into sin phi और 0 into 0 that will be 0 only अब यह देखे जितना यह negative है उतना ही यह positive sin phi cos phi sin phi cos phi और यहाँ 1 by row यहाँ minus 1 by row तो यह value multiply add subtract होगर क्या हो गई 0 हो गई z component कितना आता 0 into this that will be 0, 0 into this that will be 0 and 1 into 0 that will again be 0 वैसे भी आपको पता है कि vector का z component same रहता है इसका मतलब जो z component यहाँ था Cartesian में वही z component आपके cylindrical में भी आएगा तो z component यहाँ 0 है तो वहाँ भी कितना आएगा 0 तो यहाँ पर directly हम लिख लेते हैं dz equals to what 0 तो आपको रो component 5 component और z component मिल गए तो vector कैसे लिखेंगे आप vector d लिखेंगे आप that is t rho a rho plus rho d phi a phi plus d phi a phi and plus dz az तो अगर आप values put कर दें तो d rho की value आई है आपके पास कितनी 1 upon rho तो यह हो गया 1 upon rho a rho और यह दुनों values आपके पास कितनी आई है 5 और z component आपने खाँ 0 होगा इसलिए आपके पास यही रिजल्ट है कि vector d की value कितनी होगी cylindrical coordinate system में it will be 1 upon rho in the direction of rho तो उसके according अगर आप अपने options को देखें options आपके पास given है तो यह option ही आपको दिख रहा है arrow upon rho तो यही आपका correct option है तो चलिए आज के सारे questions हमने discuss कर लिए हैं तो इस तरह से मैं आपके पास अगला lecture लेकर आऊंगा जो इससे थोड़े advanced level पर हम जाएंगे वहां पर हम gradient divergence curl laplacian stokes theorem gauss theorem की हम बात करेंगे line surface volume integrals की बात करेंगे different coordinate systems में बात करेंगे तो उसके लिए important है कि आपके comments मुझे यहां पर दिखें कि आपने इन questions को बिल्कुल easy questions थे मुझे अच्छा लगेगा अगर कोई student बोलेंगे solve by myself 12 out of 12 कितना अच्छा लगेगा सुनकर 10 बोलेंगे तो भी अच्छा लगेगा 6-7 भी बोलेंगे तो अच्छा लगेगा तो comments में आपको बताना है कि आपने क्या इन questions को try किया अगर आपने try किया तो क्या आपको लगता है कि हम वेक्टर की जो बेसिक चीजें हैं वह हमारी recall हो गई तो यह सबी चीजें आपको बतानी है और उसके बाद फिर मैं यहाँ पर next वीडियो लाइव करूंगा अभी मैं record कर लूँगा लेकिन वह लाइव तब होगा करते रहिए जरूर हम अच्छे रिजल्टे पहुंचेंगे थैंक यू अलबेस्ट टेक केर